नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Precious Time में। आज हम बनाएँगे गोंद के बहुत ही टेस्टी लड्डू। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले दो चम्मच लेंगे पोपी सीड्स, जिसे हम खसखस भी बोलते हैं। इसे मीडियम फ्लेम पर करेंगे रोस्ट, जब तक कि ये चटक ना जाए और इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ध्यान रखें, गैस की फ्लेम को लो ही रखें। Gond ke Laddo बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। सर्दियों में ये बहुत ही टेस्टी और एनर्जी का भंडार होते हैं। इसके लिए ना हम चीनी का इस्तेमाल करेंगे, ना चाशनी, ना मावा। इसे हम बनाएँगे गुड़ के साथ। तो सबसे पहले ढाई दो मैंने देसी घी ले लिया है कढ़ाई में। इसमें हम डालेंगे गोंद, जिसे हम एडिबल गम भी बोलते हैं। इसे हम एक साथ सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके बैचेस में डालेंगे, क्योंकि सारा एक साथ डाल देंगे तो वो आपस में चिपक जाएगा और फिर लड्डों में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। देखिए, गोंद हमारा फूलना शुरू हो गया है और इसको हल्का गोल्डन सा होने पे साथ ही निकाल लेंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे ताकि ये जले नहीं। इसी तरह मैंने एक बैच निकाल लिया है, अब मैं दूसरा बैच डाल दूंगी। Gond ke Laddo हड्डियों को तो मजबूत करते ही करते हैं, दर्द में भी ये राहत देते हैं। विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम से भरपूर होते हैं ये लड्डू जो बन करके तैयार होते हैं। गोंद हमारी हो गई है फ्राई। अब हम डालेंगे बादाम। बादाम को भी मैं मीडियम फ्लेम पर करूँगी जब तक कि ये छिलका हमारा बाहर का सॉफ्ट ना हो जाए। इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करते रहेंगे साथ साथ। बादाम के बाद मैं डालूंगी काजू। इसमें मैंने दो फाड़ काजू लिए हैं, मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं। आप चाहें आप साबुत काजू भी ले सकते हैं, टुकड़ा भी, क्योंकि इन्हें हमें बाद में दरदरा पाउडर ही बनाना है। बादाम और काजू हल्के से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब मैं इन्हें कढ़ाई में निकाल लूँगी। गोंद हम जब हाथ में ऐसे मसलेंगे तो बिल्कुल ये क्रश हो जाएगी। पाउडर फॉर्म में ये निशानी है कि हमारी गोंद बहुत अच्छे से फ्राई हुई है। आप देख सकते हैं। अब उसी कढ़ाई में बचे हुए तेल में हम तेल और ऐड नहीं करेंगे, हम ड्राई कोकोनट लेंगे। इसे मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो आप डेसिकेटेड कोकोनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पिन्नियों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और पिन्नियाँ हमारी बहुत ही स्वाद बन कर के तैयार होती हैं। इसे भी मैंने एक दो मिनट चला लिया है और निकाल लिया है। सेम कढ़ाई लूँगी, उसमें मैं हाफ़ के जी आटा ले लूँगी, आधा किलो। इसको मैं मीडियम फ्लेम पर मैं तब तक फ्राई करूँगी जब तक कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए, हल्का गोल्डन सा ब्राउन ना हो जाए और अच्छी सी महक आनी शुरू हो जाएगी जब हमारा आटा भून कर तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो इस स्टेज पर देसी घी भी बीच में डाल सकते हैं, पर उससे फिर आटे को चलाना मुश्किल हो जाता है। इसे आप हल्के हाथों से बड़े आराम से आटे को पहले भून सकती हैं और फिर इसके बाद हम देसी घी को इसमें डालेंगे। इसलिए इसको मीडियम फ्लेम पर चलाते रहें और एक सुनहरा कलर आने तक। देखिए अब हमारा कलर जो है आटे का अच्छा तैयार हो गया है। मैंने इसको रख दिया एक साइड पे। गोंद को कर लेंगे हम क्रश किसी भी कप, कोली या फिर हम गिलास का इस्तेमाल कर लेंगे। आप पोटैटो मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा क्रश हो जाता है। देखिए कितना अच्छा सा हमारा ये क्रश हो चुका है गोंद। जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं, इन्हें हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहें तो इसे दरदरा भी कर सकते हैं, अगर दांतों की प्रॉब्लम है तो उसकी वजह से आप बिल्कुल पाउडर फॉर्म में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है देसी घी, इसको अच्छे से मेल्ट कर लिया है। मेल्ट होने के बाद यहाँ पर आटे में मैंने डाला है गुड़ का पाउडर, जिसे मैंने अच्छे से क्रश कर लिया था। आटा ठंडा होने पर मैंने उसमें ऐड किया है। ऊपर से मैंने गरम किया हुआ देसी घी, गोंद, डेसिकेटेड कोकोनट या फिर क्रश किया हुआ जो हम जो भी लेना चाहें उसको डाल दिया है। सभी ड्राई फ्रूट्स, आप चाहें ड्राई फ्रूट्स अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं और डालना चाहें और भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें डाला है ड्राई जिंजर, हरी इलायची का पाउडर, पोपी सीड्स जिसे हमें रोस्ट कर लिया था। अब इसमें डाली है हमने किशमिश। सभी चीज़ों को एक साथ डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हम एक बार में ही इन सभी चीज़ों को चलाकर मिक्स कर लें। अभी हम सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें एक दूसरे के साथ मिल जाएं। आप देख सकते हैं सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। अब चेक करने के लिए कि ये हो गया है मिक्स, हाथ में हम इसको ऐसे प्रेस करके देखेंगे, अगर ये एक लड्डू की शेप ले लेता है तो ये बहुत परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। अगर आपके ऐसे पिन्नी नहीं बन रही तो आप इसमें थोड़ा सा देसी घी गरम करके डाल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बढ़िया पिन्नियाँ बन करके तैयार होंगी। ये हमारी पिन हड्डियों को तो मजबूत करती ही हैं, दर्द से भी राहत देंगी, विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम से भरपूर होती हैं ये।
तो ज़रूर सर्दियों में इन पिन्नियों को बुनाएँ और अपने शरीर को हेल्दी रखें। पोपी सीड जो हैं, जिनको नींद की दिक्कत है या डाइजेशन की प्रॉब्लम है तो पोपी सीड्स में बहुत बढ़िया हेल्प करते हैं। I hope आपको मेरी ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये कैसी लगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.